हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra purohit और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। अगर आप B.Sc कर रहे हैं या इंजीनियरिंग कर रहे हैं या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर Mathematics पूछा जाता है, तो हमारा यूट्यूब चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। सुनो, आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं centre of curvature हम कैसे निकालते हैं। इससे पहले मैंने रेडियस ऑफ कर्वेचर के बारे में बताया था, जहां पर मैंने कार्टेशियन कोऑर्डिनेट, पोलर कोऑर्डिनेट, उसके बाद पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट, तो बहुत सारे कंसेप्ट मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं। अगर आपने नहीं देखे तो आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो सुनो, आज हम सीखेंगे कि centre of curvature यहाँ पे कैसे निकालते हैं। सो सुन, बात करी जाए कि कोई भी अगर हमारे पास कर्व दे रखा है तो ये कर्व बैंड हो रहा है तो ये किसी न किसी एक सर्कल का पार्ट होगा। तो जो सर्कल इससे बनेगा उसका सेंटर क्या होगा, है ना। मान लीजिए हमारे पास कोई कर्व दे रखा है, राइट। तो हम जानते हैं कि कर्व कहीं ना कहीं एक सर्कल बनाएगा, तो इस सर्कल का हमें यहाँ पे क्या निकालना है, सेंटर निकालना। हमने अभी जो सीखा है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर निकाला है, रो की वैल्यू निकाली। अब हम यहाँ निकालेंगे सुन centre of curvature, इसको डिनोट करते हैं हम X bar and Y bar से। तो यहाँ पे एक्स बार और वाई बार का जो वैल्यू होता है वो इस फार्मूले से हम यहाँ पे निकालते हैं, जहां पर एक्स बार की जो वैल्यू होती है वो होती है x minus y one, one plus y one का whole square upon y two, and y bar की वैल्यू होती है y plus one plus y one square upon y two. इन दोनों की वैल्यू निकाल के हम यहाँ पे पुट करेंगे तो ये हमारा यहाँ पे क्या आ जाएगा, सुन centre of curvature आएगा, जहां पर वाई वन का मतलब होता है dy by D x और वाई टू का मतलब होता है d two y by d x square. आपके मन में सवाल उठेगा, सर एग्जाम्पल देखिए बता दो। मैं आपके सामने एक सर्कल लेता हूं, x square plus y square is equal to a square. हम जानते हैं कि इसका जो सेंटर है वो हमारे पास क्या आएगा, जीरो जीरो आएगा। अगर मैं ये फार्मूला लगाऊं इस कर्व के लिए तो भैया जीरो जीरो आंसर आना चाहिए। करके देखते हैं। इसमें क्या करते हैं, यहाँ पे इसकी वैल्यू निकालते हैं। तो ये आएगा टू एक्स प्लस ये आएगा टू वाई और d y by d x को हम वाई वन करेंगे, राइट। तो बेटा ये हमारे पास वैल्यू हो जाएगी। तो सुन, वाई वन की वैल्यू होगी वो हमारे पास होगी माइनस का एक्स बाय वाई। बेटा टू तो कॉमन निकल के जीरो में चला जाएगा, एक्स उधर जाएगा माइनस एक्स और वाई से हम डिवाइड कर देंगे। नाउ हम इसको फिर डिफरेंशिएट करेंगे और इसकी वैल्यू निकालेंगे वाई टू की। बेटा यहाँ पे क्या होगा, you upon we से होगा, वाई को छोड़ेंगे एक्स का करेंगे माइनस एक्स को छोड़ेंगे वाई का करेंगे डिवाइडेड बाय यहाँ पे वाई स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी, राइट। तो वाई टू की जो वैल्यू आएगी वो आएगी माइनस का वन अपॉन वाई स्क्वायर, बेटा आएगा वाई माइनस इसमें यहाँ पे एक्स है और वाई वन की वैल्यू, बेटा वाई वन की वैल्यू माइनस का एक्स बाय वाई आ रहा है, इसको हम उठा के यहाँ पे रख देंगे। तो सुन वाई टू की जो वैल्यू होगी यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये आएगा हमारे पास माइनस का वन अपॉन वाई स्क्वायर और यहाँ से वैल्यू आएगी y square plus x square upon y. बेटा x square plus y square हमारे पास यहाँ पे क्या था, ए स्क्वायर, तो बेटा यहाँ से हो जाएगा माइनस का ए स्क्वायर और ये वाई और वाई स्क्वायर हमारे पास क्या हो जाएगा, सुन वाई क्यूब हो जाएगा। तो आपके पास यहाँ पे वाई टू की वैल्यू मिल गई, आपके पास यहाँ पे वाई वन की वैल्यू मिल गई। बेटा हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक्स बार और वाई बार की वैल्यू निकाल देंगे। हम क्या करेंगे सुन, यहाँ पे वैल्यू रखेंगे x bar is equal to x minus बेटा वाई वन की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे क्या रही, माइनस का x by y one plus, है ना, बेटा ये ब्रैकेट लिख देता हूँ, है ना, क्योंकि वाई वन की वैल्यू है ना।
एंड वाई वन स्क्वायर, तो बेटा इसका स्क्वायर करेंगे तो ये आएगा x square y square upon y two, बेटा ये आएगा माइनस का a square upon y cube. अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ, सुन यहाँ पे मैं थोड़ा सा यहाँ पे इसको सॉल्व कर लेता हूँ ताकि ठीक रहेगा। तो सुन x bar is equal to, ये हम यहाँ पे रखते हैं तो हम देख रहे हैं यहाँ पे सुन x आएगा माइनस माइनस तीन बार आता तो ये माइनस आ जाएगा। इस सुन यहाँ पे वाई क्यूब जो है इसको ऊपर लेके जाते हैं तो ये आएगा y cube upon a square. बेटा यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाएगी एक्स बाय वाई, है ना, ये तो एक्स बाय वाई ही है। इस सुन यहाँ पे इसका एलसीएम लेंगे तो ये आएगा y square plus x square upon y square, सुन ये वैल्यू आ जाएगी। नाउ एक्स बार की जो वैल्यू आएगी वो आएगी एक्स एंड सुन ये हमारे पास हो रहा है वाई और वाई, वाई ये और ये वाई क्यूब हो जाएगा और वाई क्यूब से वाई क्यूब ये क्या हो जाएगा सुन कैंसिल हो जाएगा। अगर आप देखेंगे तो सुन ये वाई क्यूब इन दोनों को क्या कर देगा, कैंसिल कर देगा, राइट। तो यार ये वैल्यू उठा के हम यहाँ रख देंगे। सुन यहाँ पे आएगा माइनस का एक्स, सुन x square plus y square की वैल्यू हमारे पास ए स्क्वायर की होती है, तो सुन ये आएगा ए स्क्वायर और नीचे हमारे पास ए स्क्वायर आएगा। बेटा ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल, तो एक्स माइनस एक्स और यहाँ से हमारे पास इसका वैल्यू जो आएगा वो जीरो आ जाएगा। इसी प्रकार से हम वाई बार की वैल्यू निकालते हैं कि यार वाई बार हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा। तो बेटा वाई बार का जो फार्मूला होता है वो हमारे पास ये होता है, पहले यहाँ रख देता हूँ वाई बार। तो बेटा वाई तो हमारे पास सही है, प्लस वन प्लस बेटा y one square, y one ये इसका स्क्वायर करेंगे तो ये आएगा x square upon y square, है ना, डिवाइडेड बाय यहाँ पे हमारे पास आएगा वाई टू और वाई टू की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे क्या है सुन माइनस का a square upon y cube आएगा, राइट। अब ये वैल्यू उठा के हम यहाँ पे सिंप्लीफाई करेंगे तो सुनिए आएगा वाई एंड ये माइनस यहाँ बीच में आ जाएगा। इस सुनिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, ऊपर एलसीएम लेंगे तो x square plus y square और डिवाइडेड बाय यहाँ पे हमारे पास वाई स्क्वायर आएगा। बेटा यहाँ से ये जो वाई क्यूब है इसको ऊपर ले लीजिए तो ये वाई क्यूब हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा, डिवाइडेड बाय हमारे पास यहाँ पे ये ए स्क्वायर आ जाएगा, राइट। अब हम क्या करते हैं इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो ये आएगा y bar is equal to, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सुन हमारे पास ये वाई स्क्वायर से ये वाई क्यूब है तो एक वाई बच जाएगा। इस सुन ये आएगा हमारे पास y माइनस वाई और x square plus y square की वैल्यू हमारे पास ए स्क्वायर होती है। बेटा ये ए स्क्वायर से ए स्क्वायर हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, कैंसिल हो जाएगा ना। तो यहाँ से हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी y minus y and that is equal to zero. तो देखो यहाँ पे इसका सेंटर क्या आ रहा है, जीरो जीरो आ रहा है, राइट। तो इस तरह से किसी भी कर्व का हम centre of curvature बहुत इजीली इन दोनों फार्मूलों की मदद से निकाल सकते हैं। सुन एक दो क्वेश्चन और समझाने की कोशिश करूंगा। सुनो हमारे पास जैसे ये क्वेश्चन दे रखा है y square is equal to four x, आपसे बोला जा रहा है कि इसका centre of curvature क्या होगा। तो बेटा y square is equal to four x दे रखा, तो हम क्या करेंगे इसका डेरिवेटिव करेंगे तो टू वाई एंड यहाँ पे हमारे पास आएगा y one is equal to यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास फोर ए, तो y one is equal to यहाँ पे हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी टू ए अपॉन वाई आ जाएगा। इसमें नेक्स्ट हम क्या करेंगे वाई टू निकालेंगे, तो वाई टू की जो वैल्यू आती है बेटा यहाँ पे क्या आएगा वन अपॉन वाई है, तो ये आएगा माइनस का टू अपॉन वाई स्क्वायर और वाई का वापस वाई वन हो जाएगा। इसलिए वाई वन की वैल्यू उठा के यहाँ रख दीजिए, तो यहाँ से हमारे पास वाई टू की वैल्यू आएगी वो आएगी two a upon y square और वाई वन की वैल्यू हमारे पास यहाँ आ रही टू ए अपॉन वाई, तो बेटा ये आएगा माइनस का four a square upon y cube. सुनिए हमारे पास यहाँ पे वाई टू आ जाएगा। नाउ अब हम जानते हैं सुनिए यहाँ पे एक्स बार वाई बार का फार्मूला, तो x bar is equal to यहाँ पे होता है x minus y one into One plus y one square upon यहाँ पे हमारे पास वाई टू हो जाता है, राइट। बेटा इन सब की वैल्यू पुट कर दीजिए तो यार ये आएगा x माइनस वाई वन की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे कितनी आ रही है बेटा, ये आएगा टू ए अपॉन वाई, है ना, and one plus y one square बेटा ये आएगा four a square y square divided by y two, बेटा ये आएगा माइनस का four a square y cube. Now x bar is equal to यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, एक्स प्लस बेटा इसको ऊपर ले, ले लीजिए तो y cube upon four a square into two a upon y. बेटा यहाँ से हमारे पास फोर ए स्क्वायर की वैल्यू है ना, तो चूंकि हमारे पास वाई स्क्वायर की जो वैल्यू आ रही है वो हमारे पास फोर एक्स आ रही है, तो बेटा ये जो वाई स्क्वायर इसकी जगह मैं फोर एक्स रख देता हूँ ताकि हमारे लिए थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। तो वन प्लस ये आएगा four a square divided by four a x हो जाएगा, क्लियर। इस यहाँ पे हम क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, हमारे पास वैल्यू आ जाएगी। तो यार अगर आप देखेंगे तो सुन इसको सिंप्लीफाई करते हैं यहाँ पे, तो हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, सुन ये आएगा एक्स प्लस, सुन यहाँ पे देखेंगे तो y से यहाँ पे हमारे पास कैंसिल हो रहा है तो ये y square बचेगा। सुन यहाँ से देखेंगे तो a से a भी कैंसिल हो रहा है, टू से टू कैंसिल हो रहा है। तो सुन अगर आप देखेंगे तो यहाँ से हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी वाई स्क्वायर एंड सुन यहाँ पे a से कैंसिल हो गया और टू ए आ जाएगा हमारे पास वैल्यू, एंड ये आएगा वन प्लस सुन a से कैंसिल हो रहा है और फोर से फोर कैंसिल हो रहा है, तो ये आएगा a बाय एक्स। चूंकि हमारे पास ये एक्स कोऑर्डिनेट है तो हम सभी यहाँ पे एक्स की टर्म निकालेंगे, तो जो वाई स्क्वायर है इसकी वैल्यू वापस फोर ए एक्स उठा के यहाँ रख देते हैं। तो सुन यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी x square is equal to x plus ये आएगा हमारे पास four a x upon two a, और यहाँ पे एलसीएम ले लेते हैं तो x plus a upon x हो जाएगा। तो यहाँ से इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो x is equal to बेटा यहाँ पे ए से कैंसिल हो गया, तो ये आएगा हमारे पास two x and x plus a upon x, बेटा एक्स एक्स भी कैंसिल हो गया, तो x bar is equal to ये आएगा हमारे पास x plus two x plus two a, तो बेटा ये हमारे पास कोऑर्डिनेट आएगा three x plus two a, ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा सुन इसका एक्स कोऑर्डिनेट आ जाएगा। नाउ बात करते हैं सुन इसके वाई कोऑर्डिनेट पे लेके, तो सुन यहाँ पे हमारे पास वाई बार का फार्मूला पता होना चाहिए। तो सुन वाई बार का फार्मूला मैं यहाँ लिख देता हूँ, तो y bar is equal to y plus one plus y one square upon y two, बेटा ये हमारे पास यहाँ पे क्या होता है इसका फार्मूला होता है। तो y bar is equal to यहाँ पे क्या आएगा सुन वाई, तो हमारे पास ठीक रहने देते हैं इसको, plus one plus y one square, बेटा वाई वन स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे कितनी आ रही है, ये आ रहा है four a square upon y square divided by y two, बेटा ये आएगा माइनस का four a square upon y cube, right. ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी वैल्यू आ जाएगी। Now y bar is equal to बेटा ये आएगा y माइनस तो यहाँ पे आएगा ही आएगा, तो ये आएगा y cube upon four a square, बेटा यहाँ पे इसका एलसीएम ले लेते हैं तो ये आएगा y square is equal to four a square upon y square आ जाएगा, राइट।
इसको सिंप्लीफाई करते हैं। तो सुनिए यहाँ से मैं y बार की वैल्यू निकाल लेता हूँ। तो बेटा ये आएगा y, एंड अगर आप देखेंगे तो सुन y स्क्वायर से y क्यूब कैंसिल होगा तो एक y हमारे पास यहाँ पे बच जाएगा, तो माइनस का y upon four a square आ जाएगा। एंड सुन यहाँ पे हमारे पास आएगा y square plus four a square आएगा। बेटा इसको अंदर अंदर की तरफ मल्टीप्लाई कर दीजिए। जैसे आप अंदर की तरफ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा y एंड ये आएगा y cube upon four a square. सुनिए अंदर जाएगा तो फोर ए स्क्वायर से फोर ए स्क्वायर कैंसिल, माइनस का y आ जाएगा, राइट। तो ये y से y कैंसिल हो रहा है, तो सुन यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी y bar is equal to minus का y cube upon four a square. सुन ये हमारे पास इसका क्या आ जाएगा, y कोऑर्डिनेट आ जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे इसका सेंटर निकाल सकते हैं। तो सेंटर आएगा three x plus two a and y cube minus four a square. तो ये हमारे पास यहाँ पे सेंटर का कोऑर्डिनेट आ जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आप इसको देख सकते हैं यहाँ पे सॉल्यूशन, और मैंने इसका जो आंसर वो एक्स की फॉर्म में कर रखा है, तो आप ठीक है। इसमें नेक्स्ट देखिए, find the radius of curvature of the cycloid. इसमें यहाँ पे एक्स दे रखा है एंड वाई दे रखा है। तो अब यहाँ पे जब भी हमारे पास इस तरह से पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट दे रखे हैं तो आपको पहले यहाँ पे dy by d x and d two y by d x square निकालना पड़ेगा, फिर हम इसका सेंटर बहुत इजीली निकाल सकते हैं। So d x by d theta निकाल लेते हैं। तो d x by d theta की जो वैल्यू आ रही है वो आ रही ए एंड थीटा यहाँ पे वन हो जाएगा और साइन का हो जाएगा कॉस थीटा। अब हम क्या करेंगे, सुन यहाँ पे इसका d y by d theta निकाल लेते हैं। बेटा d y by d theta निकालेंगे तो यहाँ पे हम थीटा के रेस्पेक्ट में करेंगे तो कॉस का हो जाएगा माइनस का साइन, तो बेटा आएगा ए साइन थीटा। नाउ अब हमें यहाँ पे d y by d x चाहिए, है ना, मतलब वाई वन की वैल्यू चाहिए। तो बेटा यहाँ पे हो जाएगा d y by d theta divided by d x by d theta, है ना। तो बेटा यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाएगी a sine theta divided by a one minus cos theta. बेटा हम क्या करते हैं, इसको वैल्यू यहाँ से ए से तो कैंसिल हो गया, इसको रख सकते हैं two sine theta by two cos theta by two, और यहाँ पे देखेंगे सुन ए से तो कैंसिल हो गया और वन माइनस कॉस थीटा जो होता है वो होता है two sine square theta by two. बेटा ये हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू होती है, राइट। हम देखेंगे यहाँ पे कुछ टर्म तो हमारे पास यहाँ पे क्या होगी भैया, कैंसिल हो रही है। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है बेटा, टू से टू कैंसिल हो गया, sine theta by two sine theta by two, तो बेटा cos theta by two upon sine theta by two. तो यार यहाँ से हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी d y by d x की, मतलब वाई वन की जो वैल्यू आएगी वो हमारे पास आ जाएगी सुन यहाँ पे कॉट थीटा बाई टू। सुन ये हमारे पास यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी। ना वाई वन तो आ गया, पर भैया हमें वाई टू चाहिए, तो बेटा इसका एक और बार डेरिवेटिव करेंगे ना, तो वाई टू करेंगे मतलब d y by d x और करेंगे यहाँ पे, तो वाई टू जो आएगा सुन कॉट थीटा बाई टू का हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा माइनस का cosec square theta by two, theta by two का होगा वन बाई टू, फिर हमारे पास यहाँ पे हो जाएगा d theta by d x, ये और वैल्यू आएगी यहाँ पे ना, क्योंकि हम एक्स के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं ना, तो थीटा का वापस होगा d theta by d x. Now इसमें d theta by d x की जो वैल्यू है वो हमारे पास ये रहेगी, है ना, तो इसमें यहाँ पे इसको उल्टा करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी। तो मैं काम करता हूँ इसको सिंप्लीफाई कर लेता हूँ। तो y two is equal to बेटा ये आएगा हमारे पास माइनस का one by two Cosec square theta by two divided by, यहाँ पे मैं इसको लिख सकता हूँ d x by d theta, and बेटा d x by d theta की वैल्यू हमारे पास ये दे रखी है, तो ये आएगा माइनस का one by two cosec square theta by two divided by ये आ जाएगा हमारे पास a one minus cos theta. बेटा वन माइनस कॉस थीटा की वैल्यू जो हमारे पास होती है वो होती है two sine square theta by two, right. तो ये वैल्यू उठा के रखेंगे तो ये आएगा माइनस का one by two cosec square theta by two divided by ये आएगा two a sine square theta by two हो जाएगा, राइट। तो सुनिए जो वाई टू की वैल्यू आएगी वो आएगी हमारे पास one upon four a and ये आएगा साइन की पावर फोर थीटा बाई टू। बेटा ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, वाई टू आ जाएगा, ये वाई वन है। अब इस यहाँ पे क्या करेंगे हम एक्स बार वाई बार की वैल्यू निकालेंगे। तो सुनो हम जानते हैं कि जो एक्स बार होता है वो हमारे पास होता है x minus y one one plus y one square upon y two. बेटा ये हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, इसका फार्मूला होता है। इसमें बाकी इन सब की वैल्यू रखते हैं तो x bar is equal to ये आएगा, एक्स की वैल्यू हमारे पास और a theta minus sine theta minus y one की वैल्यू, बेटा वाई वन की value cot theta by two है तो ये रख देंगे cot theta by two one plus y one square, तो बेटा ये आएगा cot square theta by two divided by y two. इसमें यहाँ पे वाई टू की जो वैल्यू आएगी वो आएगी माइनस का one upon four a sine power four theta by two. बेटा ये हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू हो जाएगी। ना इसको सिंप्लीफाई करेंगे, ये आएगा हमारे पास x bar is equal to a theta minus sine theta and इसको इसको उल्टा कर देंगे तो माइनस माइनस प्लस, ये आएगा four a sine power four theta by two and सुन ये हमारे पास आएगा cot theta by two and यहाँ से ये आ जाएगा cosec square theta by two. तो बेटा इसको लिख सकते हैं one upon sine square theta by two. ये बेटा ये हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू आ जाएगी। नाउ अगर आप देखेंगे तो x bar is equal to यहाँ से हमारे पास क्या और कॉमन आ सकता है वो देखते हैं। तो सुन यहाँ पे एक तो ए कॉमन आ रहा है, इसको ए बाहर ले लीजिए तो ये आएगा theta minus sine theta and sine square से कैंसिल हुआ तो बेटा ये आ जाएगा हमारे पास four sine square theta by two. बेटा यहाँ से हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी cos theta by two upon sine theta by two. बेटा ये हमारे पास यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी। जब साइन थीटा बाई टू से इसको कैंसिल करेंगे तो यार यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी x bar is equal to a theta minus sine theta. बेटा यहाँ से हमारे पास ये आ जाएगा साइन से साइन कैंसिल प्लस, बेटा एक काम करते हैं फोर इसको मैं ऐसा लिख देता हूँ two sine theta by two cos theta by two. बेटा यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू हो जाएगी साइन थीटा, है ना, तो ये टू साइन थीटा आ जाएगा और ये साइन थीटा है। तो सुन यहाँ से हमारे पास ये आएगा x bar is equal to a, ये टू साइन थीटा, ये एक्चुअली इसकी वैल्यू होगी साइन, चलो मैं लिख देता हूँ theta minus sine theta plus ये आएगा टू साइन थीटा, है ना, और इसको सिंप्लीफाई करेंगे आप तो सुन ये आएगा हमारे पास a theta plus sine theta. सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, इसका एक्स कोऑर्डिनेट आ जाएगा, राइट। इसी प्रकार से जब इसका वाई कोऑर्डिनेट निकालेंगे हम तो यार ये आएगा y bar is equal to y plus one plus y one square upon y two, है ना। तो बेटा वाई हमारे पास यहाँ पे क्या आ रहा है, सुन a one minus cos theta plus one plus y one square. बेटा वाई वन स्क्वायर की वैल्यू यहाँ से हमारे पास कितनी आ रही, तो वाई वन देखेंगे आप तो ये कॉट Square theta by two divided by यहाँ पे हमारे पास वाई टू, तो बेटा वाई टू आएगा माइनस का one upon four a sine power four theta by two आ जाएगा, है ना। तो ये नीचे डिनोमिनेटर में आ रहा है, इसको उल्टा करके ले जाएंगे ऊपर। तो सुन यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी y bar is equal to, यहाँ पे हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, ये आएगा two a sine square theta by two, यहाँ पे इसको हम लिख सकते हैं वन माइनस कॉस थीटा को लिख सकते हैं two sine square theta by two, right. And सुनिए माइनस यहाँ पे हमारे पास एक्चुअली पूरा का पूरा इसके डिनोमिनेटर में ही है, सुनिए माइनस यहाँ पे आ जाएगा और ये ऊपर चला जाएगा, तो four a sine power four theta by two और वन प्लस कॉट स्क्वायर जो होता है सुनिए होता है हमारे पास cosec square theta by two, right. सुनिए आपसे y bar is equal to common जो आ रहा है वो देख लेते हैं, तो two a sine square theta by two common आ रहा है बेटा, यहाँ पे वन बच जाएगा और यहाँ पे हमारे पास टू बचेगा। ये सुनिए हो जाएगा हमारे पास sine square theta by two ही बचा यहाँ पे, और कॉसेक स्क्वायर को हम लिख सकते हैं one upon sine square theta by two, बेटा ये साइन स्क्वायर से साइन स्क्वायर कैंसिल होगा तो टू बचेगा, तो सुन वन माइनस टू तो माइनस वन आ जाएगा। तो सुन यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी माइनस का two a sine square theta by two, सुन इसका यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये वाई कोऑर्डिनेट आ जाएगा। तो सुन एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट इस तरह से हम यहाँ पे इजीली निकाल सकते हैं। सो नेक्स्ट ये क्वेश्चन कमेंट बॉक्स के लिए उसको सॉल्व करने में आपको कितना टाइम लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। एंड अगर आप हमारी पूरी वीडियो प्लेलिस्ट देखना चाह रहे हैं तो वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। अगर आप हमारी बुक्स लेना चाह रहे हैं तो अमेजॉन, फ्लिपकार्ट और हमारा Mathscare App है उस पर बुक्स अवेलेबल, आप इनको वहाँ से बाय कर सकते हैं अगर आप IIT JAM, CSIR NET और GATE Exams की तैयारी कर रहे हैं। इस सुन ये हमारा Mathscare App है जहाँ पर ऑनलाइन कोर्सेज भी अवेलेबल है। अगर आप कोर्सेज बाय करना चाह रहे हैं तो आप यहाँ पे Mathscare App को डाउनलोड करके हमारे कोर्सेज बाय कर सकते हैं। कुछ क्लासेस फ्री भी होती है, आप उनको भी अटेंड कर सकते हैं। सुनिए टेलीग्राम ग्रुप है, इसको आप ज्वाइन कर लीजिए। हमारी जितनी भी फ्री क्लासेस होती है उसकी इन्फॉर्मेशन इस टेलीग्राम ग्रुप पे आपको देते रहते हैं। बाकी हमारी जो रेडियस ऑफ कर्वेचर की पूरी प्लेलिस्ट है वो आपको यहाँ जाके मिल जाएगी। अगर आपको कैसे Mathscare App डाउनलोड करना, कैसे कोर्स लेना, उसका पूरा वीडियो आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं। यहाँ पे जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ पे जाके ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.